नमस्कार, स्वागत है आपका। बात करेंगे tech Mahindra limited. 1081 पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है और आप देख सकते हो जो लेवल है, जिस लेवल पे भी स्टॉक ट्रेड कर रहा है वो लेवल है अप्रैल और मई 2021 में। इसी लेवल पे स्टॉक ट्रेड कर रहा था। उसके बाद अच्छी खासी रैली आपको देखने को मिली और फिर अच्छी खासी यहाँ पे गिरावट हुई स्टॉक के अंदर। और इस टाइम पीरियड के अंदर जो ये गिरावट हुई है, इस गिरावट के अंदर IT sector में भी आपको प्रॉपर गिरावट देखने को मिली है। और निफ्टी IT में गिरावट हुई है तो विप्रो में भी आप देख सकते हैं सेम पैटर्न बना हुआ है। इसके अलावा जो नेक्स्ट है इन्फोसिस, इन्फोसिस का भी अगर आप यहाँ पे मैक्सिमम चार्ट देखते हैं तो इन्फोसिस के मैक्सिमम चार्ट में भी आप देख सकते हैं इसमें भी यहाँ पे गिरावट हुई है। वहीं आप देखोगे टीसीएस, तो टीसीएस के स्टॉक में भी जो मैक्सिमम चार्ट यदि हम यहाँ पे लगाते हैं तो टीसीएस में भी अच्छी खासी गिरावट आपको इसी टाइम फ्रेम के अंदर देखने को मिली। आप देख सकते हैं टीसीएस का जो हाई है वो लगभग चार हज़ार का था, उसके बाद ये भी तीन हज़ार के आसपास आ गया। तो पूरे IT sector में गिरावट हुई है, उसका इम्पैक्ट जो रहा है कि tech mahindra में भी आपको गिरावट देखने को मिली है। जबकि अगर आप देखोगे इसी टाइम फ्रेम के अंदर मार्च 2021 में जो कंपनी का लेवल था वो सेल्स थी 37, फिर हो गई अभी 44। तो सेल्स बढ़ी है नो डाउट इसी टाइम पीरियड पीरियड के अंदर। और उसके बाद टैक्स है, टैक्स थोड़ा कम ज़रूर लगा है, लेकिन जो नेट प्रॉफिट है वो भी बढ़ गया है 43 से 56। और 2020 की तुलना में अगर आप देखोगे तो 38 से 56 पहुंच गया। और अभी जो जून क्वार्टर का रिजल्ट आया तो जून क्वार्टर के रिजल्ट आप देखोगे तो जून क्वार्टर में भी कंपनी का प्रॉफिट है वो 1148 करोड़ है, पिछले में 1545 है, उससे पहले 1378। तो कंपनी का प्रॉफिट भी अच्छा रहा है नो डाउट। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि हाँ पिछली बार टैक्स कम था तो अब की बार टैक्स ज़्यादा लगा है, इसलिए आपको प्रॉफिट में थोड़ी कमी देखने को मिल रही है। बाकी सेल्स वाइज आप देखोगे तो सेल्स मार्च 2022 की तुलना में यहाँ पे कंपनी की बराबर है। पिछले साल की दिसंबर और पिछले साल के सितंबर की तुलना में तो सेल्स कंपनी की ज़्यादा, तो नो डाउट सेल्स बढ़ी है, कंपनी का प्रॉफिट कम है क्योंकि टैक्स वगैरह यहाँ पे लगे। तो आप अभी इस स्टॉक को ट्रैक पे रख सकते हो क्योंकि निफ्टी IT का चार्ट अगर आप देखते हो तो ये निफ्टी IT का चार्ट है लगभग 39,000 के आसपास ये निफ्टी IT पहुंच गया था और उसके बाद यहाँ पे गिरावट का दौर शुरू हुआ और लगभग अभी 27,000 के आसपास ये आ गया है। तो अच्छी खासी गिरावट यहाँ से टॉप लेवल से निफ्टी IT के अंदर हो चुकी है। तो अभी IT sector है तो आपको पता है फ्यूचर तो ऑफकोर्स काफ़ी ब्राइट है IT sector का। तो आप इन IT sector के जितने भी स्टॉक है उसको कंसिडर कर सकते हो। tech mahindra भी एक अच्छा फंडामेंटली स्टॉक है, बैलेंस शीट वाइज अगर आप देखोगे तो आप इसको भी देख सकते हो। 52 वीक लो के आसपास ही आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है, तो आप इसको अपनी वॉच लिस्ट में ज़रूर लें। Thank you, keep supporting.